गई आया ना मजा गई पिछले वीडियो में आया ना मजा नहीं आ रहा है झास नहीं आ राहा अब यहां पर है दूसरी परदी जो कि देने बाले बहुं सारा मजा दुपारा से और गाईज यह जो पीटी है यह यह जो पेटी है इसके अंदर है यह चीज़ दे हो गई यह ढाइब को भी सादा दाउट में रखते हो यहाँ पर आपको दिखाई देता है इधर आओ गाइस मैं दिखाता हूं क्या है यह दो गाइस पेटी के अंदर है गाइस गाइज इस पेटी के अंदर यहां पर है बहुत सारे अनार के दब्बे और यह है दिवाली पाउंटेन क्योंकि दिवाली आरे और भाई धमा का करना तो बनता है और आज इस इन पावरफुल इतने सारे अनार को चलाएंगे इस पेटी के अंदर और I am sure कि यह जो इतने सारे अनार है यह इस पेटी का क्या हाल कर सकते हैं किसने बदाए इसको तो आई जो है फटा बरजी शुरू करते है पेटी के अंदर चलाते अनार याद रखना जो पेटी है यह यह बनी हुए है लोहे की लेकिन यहां पर क्या यह जो अनार है इतने पावरफुल निकलेंगे कि लोगे की पेटी को गला देंगे या काट देंगे या खदम कर देंगे I don't know फड़ा बर्चे शुरू करते हैं सभी लोग इस वीडियो के लिए लाइक का बटन जरू से दबा देना और इस वीडियो में दिखाए किसी भी चीज को किसी भी तरीके से ट्राय मत करना Please don't try anything shown in this video because everything is very dangerous शुरू करते हैं फड़ा बर्चे आप जो करना वो यह करना इस वीडियो के लिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब गाइज यहां पर जो अरे फड़ा पर लग जाओ गाइज क्योंकि शाम का टाइम है अंदेरा होने से पहले हमको तार जीन तयार करनी है पेटी अंदर से खाली है बिलकुल नई पेटी हम लेके आए हैं और यार यहार यहां पर हमको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा क्योंकि इतने सारे अनार को पेटी के अंदर जलाना इसके लिए दिमाग यह लगाना पड़ेगा कि एक अनार को जलाएं और फिर हो जाए चेंड रियक्षन चेंड रियक्षन का मतलब होता है एक से तरीक इसमें रख रहा हूं अनार रखता हूं कि यहां पर स्कोरने से शुरू करता हूं और दूसरा अनार इसके एकदम सामने फिर तीसरा यहां पर चोथा इसके सामने तो भाई हमने बक्से के अंदर अनार जो कुछ इस तरीकी से रख लिए लेकिन आपको भी अच्छे से दिखानी पारा देखो लेकिन ऐसे काम नहीं चलेगा हमको इनको चिपकाना पड़ेगा ताकि चेंड रियक्शन हो सके और भाई जब तक हम इनको चिपकाते हैं तब तक एक बार हिंकी चेंड डियक्षन की टेस्टिंग भी कर लेते हैं यह नहीं होती है कै वे नहीं टेक्ष को रख देता हूं आमने सामने ओर देखते हैं कि क्या एक अनार दूसरे को जला पाएगा है नहीं को दूरो जो तुरो जाओ को गाईस वैसा यह सीधा नहीं है बडश स्विज़ए देखते हैं ऐसे टेड़े अनार कई वर फढ जाते हैं और यह मार रहा दूसरे वाले में ओ जल गया जो जा गया रहा दोनों जाल गए और बागए दर वढ़ा और फार्म ट्रीम खड़ा कर दिया तो हमने जलाये थे तो यह भी एक मजदार एक्स्पेरिमेंट हो तो आपस में खड़े हो जाते हैं जरूरी निये कि खड़े हो तो आप ऐसा मत करना ट्राय हम जो है अपनी पेटी बे आते हैं सारे अनार को लगाते हैं एक दूसरे के ओपोजित और जब तक हम अनार चिपका रहे हैं आप लोग वीडियो के लिए लाइक कर दो और चैनल को के बारी हमने तो चिप्काने का प्लाउन था उसको केशल रदिया है अन आर जो है वह इस पेडी के अंदर रखे हैं भाई सशुन को धया कर लकाते हैं आग तो किता आग लग च्शुकी यहां पे एक अनार के अंदर और यहां पर गाइज एक जो अनार है वो दूसरों को जला चुका है कईयों को जला चुका है यहां पे और आग निकल रही है बहुत तेज खड़े हो गैनार ओ वाओ उत तेरी दूसरा जल गया अपने आप जल रहा है बाई ओ तेरी कि वो ओफो आप गाइज देख रहे हो बहुत आदब राइट हो गया सब कुछ कि जो पेटी है ओ वो गिर गई गई ग्युर गई गई पेटी लाल है लेकिन तुस्क्र जाएंगे भाहर से बीजब के अन्धेर लाइट बंद आड़ो यक बार देख बार लाइस बाहर से लाल दिख रहे है क्योंकि लाल हो गया भाई लिटरली ये लाल हो गया है और पेटी को गला दिया देखो यहां पे होल दिख रहे हैं यह होल है लोहा गला दिया भाई इसने धक्कन पीछे गिर गया गलवल के अरो यार भाई अभी यह बहुत जादा गरम है अभी हम इसको खड़ा नहीं कर सकते हैं पूरा जो महोल है उसमें आगी थी भाई रोशनी रोशनी और इतना मस्त जो नसारा था वो देखने को मिला था पेटी जो है ना उसकी वाट लगा डाली है इसको थोड़ा सा ठंडा होने दितके तो आपको दिखाएं यार वहां छेद है यह दो छेद है भाई नीचे भाई प पैंदा है उसमें छेद हो गए हैं यह देखो यह देखो गाई अनार ने लोहे को गला दिया और जला दिया और छेद कर डाले अब आपको एक बार अच्छे से अंदर का महौल भी दिखा देते हैं भाई पेटी जो है वह हो चुकिए बिलकुल बरबाद लेकिन आप लोगो को जो मज़ा है अब तो जरू से आ गया होगा और पटा के कितने पाउटफुल होते हैं लोहे को कला देते हैं यह भी आपने देख लिया होगा तो इसलिए प्लीज कुछ भी ट्राइब मत करना तो गाईस आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको मज़ा है तो वीडियो के लिए लाइक का बटन जरू से दबा देना चैनल को सब्स्राइब कर लाइस और मज़दार वीडियो के लिए तो चलो फिर वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार भाई-बाई हैपी दिवाली चलो इधर लाना करता एक बार मजबूती भी देख लेते हैं लाइओ ऐस तो ठीक है इस साइड से फिर भी मजबूत है साइड में कुछ ही होल्स है लेकिन अबर आज यहां से अवाज ला रहे हैं यहां से आवाज ला रहे हैं अ अ खबाइ बाइ बाइ गाइस